हमारी यह दुनिया बहुत तरह के अजीब कानून और नियमों से भरी है। एक ऐसा राज्य जहां महिलाओं को कपड़े पहनने पर देना पड़ता था जुर्माना, और यह राज्य भारत के सबसे खूबसूरत राज्यों में से एक है। और तो और इस राज्य को देवताओं का घर भी कहा जाता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे भारत का सबसे खूबसूरत राज्य Kerala ke bare mein कुछ ऐसे फैक्ट्स जिसको देखकर आप चौंक जाएंगे। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, वरना आप ऐसी बहुत सी खामोश कर देने वाली चीजों को मिस कर देंगे जिसे आपको जानना जरूरी था। Kerala राज्य भारत के दक्षिण पश्चिम में कर्नाटका और तमिलनाडु के बगल में बसा एक बहुत ही खूबसूरत राज्य है जिसकी राजधानी तिरुवनंतपुरम है। इस राज्य की कुल आबादी लगभग तीन करोड़ पैंतीस लाख के आसपास है। पर क्या आपको पता है कि Kerala राज्य भारत के सबसे खूबसूरत और सुंदर राज्यों में पहले नंबर पर आता है। पूरे भारत में सबसे अधिक त्योहार Kerala में ही मनाए जाते हैं। ओणम का त्योहार Kerala का सबसे प्रसिद्ध त्योहार है और इसे सभी धर्मों के लोग बिना किसी भेदभाव के मनाते हैं। वाह, क्या बात है। Kerala की सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पर पुरुषों के मुकाबले महिलाओं की संख्या ज्यादा है। इस राज्य में प्रति हजार पुरुषों पर लगभग एक हजार चौरासी महिलाओं का अनुपात है, यानी कि यहाँ पर कोई भी पुरुष कुंवारा नहीं मरने वाला है ना। गजब। हमारे घर में यूज होने वाले मसालों का ज्यादातर हिस्सा केवल और केवल Kerala राज्य से ही आता है। इसके अलावा यहाँ काजू, कॉफी और नारियल का उत्पादन और निर्यात भी किया जाता है। और तो और यहाँ की सबसे खूबसूरत जगह Munnar है, जहाँ की चाय हमारी इस पूरी दुनिया में बहुत प्रसिद्ध है। क्या आपको पता है कि सोने की खपत में Kerala पूरे भारत में दूसरे स्थान पर आता है। तमिलनाडु अभी भी पहले नंबर पर है। क्या आप जानते हैं कि Kerala पर्यटन के लिहाज से बहुत ही अनुकूल जगह है। Kerala आने का सबसे सही समय सितंबर से मार्च है। ये वो समय होता है जब नेचर की खूबसूरती अपने चरम पर होती है। नदियां, झरने और ग्रीनरी ये सभी मिलकर आपको एक अलग दुनिया में ले जाती है। यहाँ का पीक सीजन या होने के कारण आप होटल और फ्लाइट पहले से ही बुक कर लें, जिससे आपको कोई भी असुविधा न हो। अगर आप कम खर्च में Kerala घूमना चाहते हैं तो आपके लिए अप्रैल से मई का समय सबसे सही रहेगा। आज से लगभग 140 साल पहले Kerala में महिलाओं से जुड़े एक अजीब कानून के चलते Kerala की महिलाओं को अपने स्तन को खुला रखना पड़ता था, यानी कि वे अपने कमर से ऊपर का हिस्सा ढक नहीं सकती थी। और तो और जो भी महिला इस कानून के खिलाफ जाती थी उस महिला को उसके स्तन के आकार के हिसाब से जुर्माना यानी कि आर्थिक तथा शारीरिक दंड दिया जाता था। है ना अजीब? खैर, ऐसा भी कहा जाता है कि इस तरह के अजीब और खुरापाती कानून उस समय के श्रवणकोर के राजा के सलाहकारों के खुरापाती सोच का नतीजा था। इस अपमानजनक कानून से सबसे अधिक वहां की निचली जाति की महिलाओं को शोषित किया गया। इस प्रथा के चलते वे कहीं भी, चाहे वह घर हो या कोई सार्वजनिक स्थान, वे अपने शरीर के ऊपरी हिस्से को नहीं ढक सकती थी। लगभग 125 साल तक इस कुप्रथा को झेलने और इसके खिलाफ कई लड़ाई लड़ने के बाद आखिरकार Kerala की महिलाओं को न्याय मिला और एक अंग्रेज गवर्नर चार्ल्स ट्रेविलियन ने इस अपमानजनक कानून को खत्म करने का आदेश दिया और सन 1864 में सभी महिलाओं को ऊपरी वस्त्र पहनने का अधिकार मिला। तो दोस्तों, ये थी Kerala ke bare mein कुछ अजीब और जबरदस्त फैक्ट। आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और साथ में ये भी बताएं कि अगला वीडियो आप किस राज्य पर देखना चाहते हैं। फिर मिलते हैं अगले एक नए वीडियो में, तब तक के लिए हमें इजाजत दें। जय हिंद, वंदे मातरम।